एक बार की बात है, एक घर में एक फैमिली होती है। ये होती है बेटे की माँ, ये होता है बेटा, उसकी पत्नी और उसकी बच्ची और उसकी बिल्ली भी। बेटे की जो माँ होती है, वो बहुत ही खड़ूस होती है। एक दिन उसकी बहू जा ही रही होती है, तब बहू हाँ मम्मी जी। अरे बहू, ये क्या संस्कार है? तुमने क्या पहन रखा है ये? और तुमने देखो अपने बाल भी नहीं बनाए हुए। फिर बहू हंस रही होती है कि बहू बोलती है, अरे मम्मी जी, स्टाइल होता है मेरे बाल खुले रखना और ड्रेस पहनना। नहीं नहीं, हम तो चाहते हैं कि हमारे घर में एक ऐसी बहू हो जो साड़ी, माथे पे बिंदी और चूड़ियाँ और पायल पहन के रहे, अच्छे से सज धज के और बाल खुले नहीं, गुत बना के रखे। नहीं मम्मी जी, मैं तो ऐसी बनूँगी। हाय राम, ऐसा लगता है खानदान खानदान का नाम ही बेकार कर देगी। पापा पापा, अब मुझे ना कार्टून देखना है टीवी में, अब आप मुझे दे दो रिमोट। नहीं नहीं बेटा, अभी मुझे मैच देखने दो, अभी फाइनल मैच शुरू होने वाला है, बस दो मिनट और लगने वाले हैं। नहीं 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 नहीं, मुझे कार्टून देखना है, कार्टून देखना है, कार्टून देखना है, जल्दी दो मुझे। अबे यार, अब ये भी सर खा रही है अपनी माँ की तरह। चलो ठीक है, दे देता हूँ, लो बेटा। वुहू, अब मैं देखूँगी हैंसल एंड ग्रेटल की कहानी। ये मैं घर आ गई। हाय, अरे यार, बाजार में तो महंगाई बढ़ती ही जा रही है, सब्जियां तो बहुत ज़्यादा महंगी मिली मुझे। कांता कुछ सोच ही रही थी जब उसके मन में एक सुझाव आया। अरे वाह, मेरे पास एक आइडिया है, एक आइडिया आया। मैं ना टीवी के बहाने से ना उन दोनों के रूम में चली जाती हूँ, फिर बाद में मैं कुछ देखूँगी, कुछ कर तो नहीं या फिर चुगली वगैरह। फिर वह अपनी बहू के रूम में चली जाती है। अरे बेटी, आ, मेरा टीवी ख़राब हो चुका है, तो तुम मुझे ये टीवी देखने दोगी यहाँ पर? हाँ मम्मी जी बिल्कुल, चलो आओ। कांता टीवी देख ही रही होती है तब वो छानबीन करती है। हाँ, अरे ये बिल्ली कहाँ से आ गई बीच में? चल हट बिल्ली, नामा खराब कहीं की। हाँ बेवकूफ़ सी, छानबीन भी नहीं करने दे रही। To be continue.